माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि कम से कम आपने लोगों को पकौड़े तलने की सलाह दी। हाँ, ये पकौड़े का रोजगार निश्चित रूप से शायद अच्छा रोजगार है और आपने तो चाय बेची है, तो आपको शायद चाय और पकौड़े का इस देश में बड़ा मेल रहा है, इसलिए आपको मालूम है कि पकौड़े से कितना रोजगार मिलता है। लेकिन कभी आप सोचते हैं कि आप ही ने तो कहा था कि दो करोड़ लोगों को, युवाओं को हर साल रोजगार देंगे, इसलिए इन पांच सालों में आपको लगभग दस करोड़ लोगों को रोजगार देना चाहिए था। पर आज चार साल बीतने के बाद जब आप पूरी तरह से फेल हो चुके हैं, रोजगार देने की तो बात, आपने लोगों का जिनका रोजगार था वो रोजगार भी छीन लिया, उनके मुंह का निवाला छीन लिया आपने। तो माननीय मोदी जी, प्रधानमंत्री जी, आप रोजगार देने की बजाय लोगों को बेरोजगार की कला बेरोजगार करने की कला में माहिर नजर आते हैं। अब बड़े प्यार से आप उसी हालात में कहते हैं कि पकौड़े बेचो, पकौड़े बेचकर रोजगार करो। अगर पकौड़े ही बेचने हैं और पकौड़े ही बिकवाने थे आपको, तो फिर एजुकेशन, लोगों को पढ़ने की क्या जरूरत थी? उस समय वादे करते आप कि मैं पकौड़े का कारोबार आपको दूंगा, बताऊंगा। और क्या ये मान लिया जाए, क्योंकि आपने तय कर लिया है कि नौजवानों से, पढ़े लिखे नौजवानों से पकौड़े बिचवाएंगे, इसलिए आगे लोग पढ़ ही नहीं पाएंगे, क्योंकि पकौड़ा बनाने के लिए पढ़ने की जरूरत तो है नहीं, योग्य होने की जरूरत तो है नहीं। तो इसलिए आपने जो हमारी शिक्षा व्यवस्था है उसका बंटाधार कर दिया है। और इसलिए आपने शिक्षा व्यवस्था में तीस प्रतिशत जो यूनिवर्सिटी हैं उनको कहा है कि भाई अपना खर्च आप अपने आप उठाओ, सरकार इसमें कोई मदद नहीं करेगी। यह षड्यंत्र है आपका क्या? तो जो आप कर रहे हैं, अगर देश का प्रधानमंत्री रोजगार की उम्मीद जगाकर युवाओं को पकौड़ा तलने की बात कहे तो कितना व्यंग, कितना दर्द लोगों को महसूस होता है, इसका अंदाजा शायद आपको नहीं है माननीय मोदी जी। मोदी जी, जरा एक बार नौजवानों के दिल में उतर के देखिए, जरा उनकी जगह अपने आप को रख के देखिए, जरा सोचिए उनके विषय में क्या बीतती होगी। नहीं दे सकते आप रोजगार तो ना दें, कम से कम पकौड़ा तलने की सलाह तो ना दें।